हलो फ्रेंट्स मैं हूं अलताफ और आप देख रहे हैं फीफा फ्रेंट्स कंगना रनाउत ने हाल ही में कहा था कि बॉल्यूड में 99% लोग ड्रग्स लेते हैं कंगना की इस बात पर बॉल्यूड खामोश है और इस खामोशी को लेकर महेश जेट मलानी जो सीनियर लॉयर है उन्होंने एक सवाल खड़ा किया है महेश जेट मलानी ने ट्वीट करते हुए ये सवाल पूचा कि एक बॉल्यूड एक्टरेस एक टीवी चैनल पर निजी गैन का दावा करते हुए एक गंभीर आरोप लगाती है कि 99% बॉल्यूड नशीली दवाओं का सेवन करता है यानि ड्रग्स लेता है इस पर बॉल्यूड अब तक खामोश है किसी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है इस खामोशी को लेकर आप क्या कहेंगे रमाहे चेटमलानी ने आप से सवाल पूचा है ट्विटर के जरीए करना रनोट ने बताया था कि बॉल्यूड में किस तरह से एक पावफुल इनसान जो होता है वो ड्रग्स की पार्टी आयुचित करता है और लोग इसमें जाके ड्रग्स का सेवन करते हैं ये बॉल्यूड का ड्रग कल्चर है और 99% लोग ड्रग्स लेते हैं बॉल्यूड के इस पर अब तक कामोशी है महेश जेटमलानी ने जो सवाल पूचा है उसका जवाब आप मुझे जरूर दीजिए बॉल्यूड और सुशान सिंग राजपुत मामले की पल पल की जानकारी पाने के लिए आप फिफा फूस के साथ बने देगे